मेरा जूता है जापानी, ये पतलून इंगलिस्तानी, सर पे लाल, डोपी, रूसी, फिर भी दिल है हिंदुस्तानी तीन नैशनल अवार्ड्स, ग्यारा फिल्म फेर ट्रॉफी, पत्म भूशन और दादा सहब फाल के अवार्ड ये आखड़े बताने के लिए काफी है कि आज हम फिल्म इंडास्ट्री के दे शो मैन राज कपूर सहब की बात करने वाले हैं वो राज कपूर जो फिल्म इंडास्ट्री के पहले बेताज बात्शाह थे और आज के दौर में भी उनकी गिन्दी बॉलिवूड लेजंड्स में होती है क्या आप जानते हैं राज कपूर का असली नाम रणबीर कपूर था जो आज उनके पोते और फेमस आक्टर रणबीर कपूर का भी नाम है प्यार हुआ इक्रार हुआ है प्यार से फिर क्यूं डरता है दिल साल था 1955 और फिल्म थी श्री चाड़ सो बीस इस फिल्म ने राज कपूर सहाब के डूपते करियर को फिर से एक नई उडान दी थी फिल्म की हिरोईन थी नर्गिस वही नर्गिस जिनके प्यार में कपूर सहाब दीवानों की तरह पागल थे और जब नर्गिस की शादी हुई कपूर सहाब ने खुद को नशे की गर्थ में डुबो लिया था नमस्कार आप देख रहे हैं बॉलिवूड लेजेंड्स का सफर नामा और आपके साथ मैं हूँ संजीब जोहान आज के हमारे इस खास शो में हम बात कर रहे हैं बॉलिवूड इंडास्ट्री के पहले शोमैन राज कपूर सहाब की जिनका जन्म 14 दिसंबर 1924 को पेशावर में हुआ था जो अब पाकिस्तान का हिस्सा है साल 1935 में 21 साल की उमर में राज कपूर ने फिल्म इनकलाब में अभी ने किया था उस फिल्म में वो बॉम्बे टॉकी इस टूडियो में सहायक का काम करते थे इससे पहले तक बाद में वो किदार शर्मा के साथ क्लैपर बॉय का काम करने लगे अब कुछ लोगों का मानना है कि उनके पिता प्रत्वी राज कपूर को ये विश्वासी नहीं था कि राज कपूर अपनी जिन्दगी में कुछ खास कर पाएंगे इसलिए बड़े कपूर साहब ने राज साहब को साहयक के तौर पर छोटे बोटे काम में लगवा दिया लेकिन उस समय के प्रसिद निर्देशा केदार शर्मा ने राज कपूर के अंदर छिपे एक्टर को पहचाना और 1947 में अपनी फिल्म नील कमल में उन्हें हीरो के तौर पर एक बड़ा मौका दिया तो इस तरह राज कपूर ने फिल्मी दुनिया में एक हीरो की तरह एंट्री मारी उनकी पहली हिरोईन थी हिंदी सेनिमा की वीनस माने जाने वाली सुप्रसिद अभिनेतरी मदुबाला इसके बाद तो मानो कपूर सहाब के सपनों को पंक ही लग गए थे पहली फिल्म से शुरू हुआ सफलता का कारवाँ चलता गया चलता ही गया राजकपूर सहाब की सपनों का कोई पहमाना नहीं था उनकी सपनों को आकड़ों में भी बांदा नहीं जा सकता और नहीं उन्हें याद करने के लिए किसी एक फिल्म का जिक्र किया जा सकता है उनकी हर फिल्म एक से बढ़कर एक जबरदस थी हर दिल जो प्यार करेगा, वो गाना गाएगा, दीवाना सैकडों में पहचाना जाएगा तो राजकपूर का शांदार अभिने और मुकेश की दर्द भरी आबाज में ऐसे ऐसे गाने बने जिन्हें आज तक कोई टकर नहीं दे सकता एक्टर के साथ ही राज साहब उतने ही शांदार डिरेक्टर भी थे, क्योंकि वो फिल्म मनाते वक्त किसी तरह का समझौता नहीं करते थे उनके बारे में कहा जाता है कि वो अपनी हर फिल्म में अपनी हिरोईन को एक बार सफेद साड़ी जरूर पहनाते थे अब इसके पीछे की एक दिल्चस्प कहानी है जो हम आपको अपने इस वीडियो में जरूर बताएंगे साथ ये भी बताएंगे कि कैसे शादी शुदा होते हुए भी राज कपूर को उस वक्त हुस्न के मलिका नर्गिस जी से प्यार हो गया था ये भी बताएंगे कि कैसे एक सम्रिद परिवार से आने के बावजूद उन्हें मजदूरी तक करनी पड़ी थी और अंत में ये भी आपको बताएंगे कि कैसे एक प्रोटोकॉल ने उनकी जान ले ली कहते हैं खुबसूरती को परकने के लिए खुबसूरत नजरिये की जरूरत होती है और हिंदी फिल्म सेनिमा में ये नजरिया जिसके पास था वो बले ही आज इस दुनिया में ना हूँ मगर उनकी याद हर हिंदूस्तानी के दिल में बसती है ग्यारा साल की उमर में फिल्म-दुनिया में कादम रखने वाले राजकपूर साहब ने फिल्म-दुनिया पर राज करते हुए चोटी सी उमर में ही काम्याबी की बलंदियों को चुलिया था लेकिन क्या आप जानते हैं कि वो फिल्मों में काम करने से पहले एक मजदूर का भी काम किया करते थे दरसल राजकपूर के पिता पृत्फी राजकपूर सहाब चाहते थे कि उनका बेटा जीरो से अपनी जिन्दगी की शुरुआत करे राजकपूर को बच्पन से ही फिल्मों में काम करने का शौक था यही वज़े थे कि छटी क्लास में फेल होने के बाद उन्होंने पढ़ाई छोड़ने का बन बना लिया और छोटी सी उम्र में ही अभीने करना शुरू कर लिया हम उस देश के वासी हैं जिस देश में गंगा बहती है वाकई एक से बढ़कर एक बेहतरी इन फिल्म में शामदार गाने जो आज भी सुबान पर एकदम ताजा है राजकपूर सहाब ना सिर्फ एक बहतरीन आक्टर थे बलकि उन्होंने अपना नाम राइटर, प्रिडियूसर, डिरेक्टर और एक एडिटर के रूप में भी अवल दरजे पर रखा था तीन भाईयों में सबसे बड़े राजकपूर ने साल 1946 में अपने परिवाल की मर्जी से उनकी पसंद की लड़की से शादी की थी उनकी पतनी कडाम कृष्णा मल होत रहा था कृष्णा और राजकपूर के तीन बेटे और दो बेटियां हुई तो दोस्तों राजसाब की शांदार करियर को जानने और उन्हें समझने के लिए आपको उस 24 साल के लड़के के पास चलना होगा जो चोटी सी उमर में ना सिर्फ एक्टर बलकि टिरिक्टर भी बन गया था वो लड़का जिसने खुद को फिल्म मेकिंग का एक ऐसा चलता फिरता इंस्टिट्यूट बना लिया जिसे आज भी लोग पढ़ते हैं इंस्पिरेशन लेते हैं जो भी राजसाब के करीब जाता है कुछ ना कुछ सीख कर ही वापस आता है शो मैन बन कर आए और शो मैन बन कर ही गए लेकिन उनका शो आज तक जानी है जीना यहां मरना यहां इसके सिवा जाना कहां उनकी फिल्म मेरा नाम जोकर में उस वक्त की सबसे बड़ी स्टार कास्ट ने लोगों को दिवाना बना दिया था अब कहने वाले तो ये भी कहते हैं कि राज कपूर शुरुवात में म्यूजिक डिरेक्टर बनना चाहते थे लेकिन वक्त के साथ चलते चलते वो सब कुछ बन गए तो शुरुवात होती है 24 साल की उम्र से फिल्म आग के निर्देशन के साथ उस वक्त वो सबसे युवा फिल्म निर्देशक बनकर सामने आये 1946 में उन्होंने आरके फिल्म्स के नाम से अपना फिल्म स्टूडियो बनाया और इस स्टूडियो की पहली फिल्म बरसात थी फिल्म में उनका और नर्गिस का एक सीन इतना जबरदस्ट हिट हो गया कि बाद में वही आरके फिल्म्स का लोगो भी बन गया उस दोर में किसी के लिए भी फेमस होना आम बात नहीं थी तेकि राजकपूर उस वक्त पहले ऐसे इकलौते आक्टर थे जो देश जी नहीं दुनिया भर में मशूर थे राजकपूर की फिल्म मेरा नाम जोकर हिंदुस्तान के पहली ऐसी फिल्म थी जिसमें दो इंटरवल्स थे ये फिल्म पूरे साड़े चार गंटे लंबी थी जो आज भी हिंदी फिल्म इंडास्ट्री के सबसे लंबी और सबसे मशूर फिल्म है कहते हैं इस मेगा स्टार फिल्म को वराने के लिए राज साहब ने अपनी सारी जिन्दगी की पूंजी दाउं पर लगा दी थी और इसी फिल्म से उन्होंने अपने बेटे रिशी कपूर को भी लाँच कर दिया था हाँ राज साहब शाहदी जुदा होने के बावजूद भी अकसर अपनी फिल्म की हिरोईनों के साथ अफेर की खबनों को लेकर चर्चाओं में रहते थे बताया जाता है कि राज कपूर ने सबसे ज़्यादा फिल्में नर्गिस के साथ की थी वो उनसे प्यार भी बहुत करते थे हाला कि उन्होंने नर्गिस को लेकर अपने प्यार को कभी जग जाहिर तो नहीं किया लेकिन कभी जुटलाया भी नहीं इन दोनों पर फिल्माया गया गाना प्यार हुआ एकरार हुआ इस गाले में उनकी केमिस्ट्री अपने आफ में सब कुछ कह देती है तो राज कपूर और नर्गिस ने आवारा, श्री 420 और परसाथ जैसी करीब 16 फिल्मों में एक साथ काम किया था दावा किया जाता है, नर्गिस भी उन्हें बेहत चाहती थी राइटर मधुजैन ने अपनी किताब First Family of Indian Cinema दे कपूर्ज में लिखा है नर्गिस ने अपना दिल, अपनी आत्मा और यहां तक की अपना पैसा भी राज कपूर की फिल्मों में लगाना शुरू कर दिया था वो कहते हैं कि जब आरके स्टूडियोज के पास पैसी की कमी हुई तो नर्गिस ने अपने सोने के कड़े तक बेज दिये थे लेकिन राज कपूर के साथ नौ साल लंबा रिष्टा होने के बाद जब नर्गिस को ये लगने लगा कि राज उनकी तरफ पूरा ध्यान नहीं दे रहे और दोनों के रिष्टों का कोई भविश नजर नहीं आ रहा तो नर्गिस ने उनके साथ एक दूरी बनानी शुरू कर दी अब ये बात राज साहब को अंदर ये अंदर खाय जा रहे थी कहते हैं कि जब सुनील दत के साथ नर्गिस की शादी की खबर राज कपूर तक पहुंची तो उन्होंने अपने आपको सिगरेट पटों से जला लिया था ऐसा कहते हैं उनको ऐसा लग रहा था कि कहीं ये कोई बुरा सब्ना तो नहीं नर्गिस के उपर किताब लखने वाले टी जे एस जॉज के मताबिक नर्गिस की शादी के बात से ही राज साहब ने बे इंतिहार शराप भी नी शुरू कर दी थी अपने फिल्मी सफर के दौरान नर्गिस से अफेर खत्मोने के बाद उनका जुकाव वेजनती माला की तरफ बढ़ने लगा था 60 करशक आते आते दोनों के अफेर की चर्चाएं भी जोर पकड़ने लगी थी साल आया 1964 और फिल्म थी संगम और गाने एक से बढ़कर एक मैं का करू राम मुझे बुढ़ा मिल गया हर दिल जो प्यार करेगा वो गाना गाएगा ये मेरा प्रेम पत्र पढ़कर तुम नाराज न होना बोल राधा बोल की संगम होगा की नहीं दोस्त दोस्त ना रहा प्यार प्यार ना रहा तो एक से पढ़कर एक सूपर डुपर तोपर हिट कारे ते राज साहब का प्यार एक पर फिर परवान चड़ चुका था, बाकाइदा उन्होंने दुन्या वालों के सामने वजनती माला से खुले आम प्यार का इज़ार किया, दोनों की शादी की खबरें भी उड़ने लगी, हलांकि राज की हिरोईन ने इन सब बातों को कोरी करार दिया, हिंदी सिन्मा के खुबसूरत अबरेत्री वजनती माला परदे पर जितनी सुलजी हुई अदाकारा थी, दरसल उनकी असल जिन्दगी उतनी ही उलजी हुई थी, 13 साल की कच्ची से उम्र में फिल्मों में काम करने वाली अदाकारा ने करीब दो दशकों तक फि करीब साड़े चार महिने तक वो अपने बच्चों के साथ मुंबई के नटराज होटेल में रही, बाद में किसी तरह समझा बुजाकर राज साहुने घर वापस लेकर आया, ऐसा कहा जाता है, लेकिन क्रिशना कपूर ने घर वापसी की एक शर्त रखी थी, कि राज कपूर फिर कभी वजनती माला के साथ काम नहीं करेंगे, बस, फिर क्या था, कपूर साहब को होम मिनिस्टर की बात माननी पड़ी और इस तरह उनकी दूसरी लव स्टोरी का भी दे एंड हो गया, खेर, वक्त आगे बढ़ता है, और अब बारी आती है उनकी तीसरी लव स्टोरी की कहा जाता है कि वजनती माला से अलग होने के बाद राज साहब ने अब इने तरी पदमिनी को भी डेट किया था, अब इस बात का खुलासा राज के बेटे रिशी कपूर ने साल 2017 में किया था, तो दोस्तों जैसा हमने आपको शुरुआत में बताया था कि राज कपूर अप उन्होंने अपनी हर फिल्म में हिरोईन को सफ्यत सारी पहनाई, उनसे जुड़ा एक किस्सा ये भी है कि आरके स्टूडियोज में उनका अपना एक पॉसनल मेकप रूम था, जिसे इस्तिवाल करने की अजासत उनके अलावा सिर्फ देव साहब को थी, जो कि राज कपूर स तब उन्हें खोने का डर मुखरजी साहब को बहुत परिशान करता था, इसी डर को उन्होंने बाद में आनंद फिल्म के जरीए बड़े पर उतारा, जिसे खूब पसंद भी किया गया, तो आईए दोस्तों, अब चलते चलते आपको कपूर साहब की मौत की बारे में भी ब पताते हैं कि कैसे एक प्रोटोकॉल के चलते राजकपूर की जान गई थी, दरसल जिंदगी के साथ बरस देख लेने के बाद उनकी तबीयत काफी खराब रहने लगी थी, उसी समय दादा साहब फाल की अवार्ड के लिए उन्हें दिल्ली आने का नियोता मिला, तो वो मना नहीं कर पाएं, ये अवार्ड सर्मनी दिल्ली के सीरीफोर्ट आडिटोरिया में होनी थी, सुरक्षा कारणों के चलते इस इवेंट में राजसाहब को ऑक्सीजन सिलेंडर साथ मिले जाने की जाज़त नहीं मिली थी, उनको सांस की दिक्कर थी तो ऑक्सीजन सिलेंडर वो और कपूर सहाब तुको तुरंट एम्स हास्पिटल बेजा गया एक महने तक चले लंबे इलाज के बाद आखिरकार दशोमैन के जिन्दगी का शूख खत्म हो गया वो अपने आखरी वक्त में फिल्म हिना की शूटिंग से जुड़े थे जिसे उनकी मौत के बाद उनके दोनों बेटो रंधीर और रिश्क अपूर ने पूरा किया फिल्म तीन साल बाद यानि 1991 में रिलीज हुई और बंपर हिट हुई तो आईए चलते चलते उनीक स्टाइल में उनका एक मशूर गाना आपके लिए पेश्ट करते है कल खेल में हम हो नहों करदिश में तारे रहेंगे सदा भूलोगे तुम भूलेंगे वो पर हम तुम्हारे रहेंगे सदा रहेंगे यहीं अपने निशा इसके सिवा जाना कहा नवस्कार